चार जनों को मित्र रूप में शत्रु समझना चाहिए। नंबर एक, जो लोभी हो। नंबर दो, जो कहता हो लेकिन करता न हो। नंबर तीन, जो खुशामदी हो। नंबर चार, जो फजूल खर्ची का साथी हो। जो लोभी होता है, ऐसे व्यक्ति को मित्र के रूप में शत्रु समझना चाहिए, क्योंकि वह लोभी होता है, वह देता कम है और माँगता अधिक है। वह जो कुछ करता है, वह भय के मारे करता है, वह अपने स्वार्थ ही ध्यान रखता है। जो कहता है किंतु करता नहीं, उसे भी मित्र रूप में शत्रु समझना चाहिए, क्योंकि वह अपनी भूल काल की मित्रता की बात करता है, वह भविष्य में मैत्रीपूर्ण व्यवहार की बात करता है, वह वचन मात्र से ही लाभ उठाना चाहता है, किंतु जब कुछ भी करने का समय आता है, वह अपनी असमर्थता प्रकट कर देता है। जो खुशामदी है, उसे भी मित्र रूप में शत्रु ही समझना चाहिए, क्योंकि वह बुराई में साथ देने वाला बन जाता है, भलाई में साथ देने वाला नहीं बनता। वह मुँह पर प्रशंसा करता है, पीठ पीछे निंदा करता है। जो फजूल खर्ची का साथी हो, उसे भी मित्र रूप में शत्रु ही समझना चाहिए, क्योंकि ऐ समय बाजार घूमने के समय ही वह साथी होता है। जब तुम मेले तमाशे देखते फिरते हो, उसी समय वह तुम्हारा साथी होता है। जब तुम जुआ खेलने में लगे होते हैं, तो उसी समय वह तुम्हारा साथी होता है। नमो बुद्धाय।